Welcome back learners. Today in this video we will discuss about the topic cosmetics. In this video we will learn about formulation and preparation of the following cosmetic preparation: lipstick, shampoo, cold cream, vanishing cream, toothpaste, hair dye and sunscreens. तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं cosmetic टॉपिक को, और cosmetic में हम पढ़ेंगे कि हम डिफरेंट डिफरेंट cosmetic preparation की formulation और प्रिपरेशन कैसे करते हैं। और जो हमारी cosmetic preparation है वो है हमारी जैसे कि lipstick हो गया, shampoo, cold cream, vanishing cream, toothpaste, hair dye और sunscreen. तो इन सब की हम formulation और प्रिपरेशन दोनों को ही पढ़ेंगे। तो ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं कि cosmetic क्या होता है। तो cosmetic का इंट्रोडक्शन देखते हैं। इसमें फर्स्ट पॉइंट आता है cosmetics are the pharmaceutical product that are used for improving skin appearance and body odour. यानी कि जो cosmetics होते हैं वो ऐसे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि हमारे यूज़ में लाए जाते हैं स्किन के कलर को यानी उसकी अपीयरेंस को इम्प्रूव करने के लिए, यानी स्किन की जो अपीयरेंस होती है उसको निखारने के लिए, और जो हमारी बॉडी का ऑर्डर होता है उसे भी चेंज करने के लिए। Cosmetics are used for cleansing, protecting and moisturising the skin. यानी कि जो हमारे cosmetics होते हैं मेनली जो उनका काम होता है वो क्लींजिंग का होता है, यानी साफ़ सफाई का होता है। प्रोटेक्टिंग यानी कि जैसे कि sunscreen होती है वो हमें प्रोटेक्ट करती है सनलाइट से, और स्किन को मॉइस्चराइज करने का यानी कि हमारी बॉडी को नमी प्रोवाइड करने का। Cosmetic serve the following function, यानी कि जो cosmetic होते हैं वो मेनली जो फंक्शन सर्व करते हैं यानी कि जो फंक्शन शो करते हैं वो कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे मेन चार फंक्शन लिखे हुए हैं। Maintain body health and hygiene, यानी कि जो cosmetic होते हैं हमारी बॉडी की हेल्थ को और हमारी हाइजीन को मेंटेन करके रखते हैं। प्रीमैच्योर एजिंग ऑफ स्किन, हमारी स्किन की जो एज होती है उसको बनाए रखते हैं। Give a sense of wellbeing, और हमें जीने की एक सेंस सिखाते हैं। Improve overall look and personality, और जो हमारी बॉडी की जो ओवरऑल लुक होती है उसको निखारते हैं, इम्प्रूव करते हैं और हमारी पर्सनैलिटी को भी बनाए रखते हैं। तो ये हमारे cosmetic का इंट्रोडक्शन था। Cosmetic का मेन काम क्या होता है? हमारी बॉडी की अपीयरेंस को ठीक करना और बॉडी ऑर्डर को बनाए रखना।
तो अब हम देख लेते हैं formulation और प्रिपरेशन हमारी जो डिफरेंट डिफरेंट कॉस्मेटिक प्रोडक्ट आते हैं उनकी। तो सबसे पहले इसमें आता है हमारा lipstick. तो lipstick का सबसे पहले हम देखेंगे इंट्रोडक्शन क्या होता है। Lipstick is the most widely used cosmetic by the women to give an attractive colour and appearance to the lips. यानी कि जो lipstick होता है ये मेनली कौन यूज़ करता है, ये वुमेन यूज़ करती हैं सबसे ज़्यादा। और इसका काम क्या होता है, ये वुमेन के लिप्स को अट्रैक्टिव कलर प्रोवाइड करवाती है और उसके अपीयरेंस को, लिप्स के अपीयरेंस को बनाए रखती है। It should be non irritant, non toxic, free from gritty particles, physically and chemically stable and should not dry on storage. यानी कि जो हमारा lipstick होता है ये नॉन इरिटेंट होता है, यानी कि इसमें कोई भी ऐसा केमिकल नहीं डाला जाता, कि इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं डाली जाती जिससे कि वुमेन को इरिटेशन हो। नॉन टॉक्सिक होता है, कोई भी टॉक्सिक इसमें पदार्थ नहीं होता है। फ्री फ्रॉम ग्रिटी पार्टिकल, यानी कि इसमें कोई भी ऐसा पार्टिकल नहीं होता जो चिपचिपापन शो करे। फिजिकली और केमिकली स्टेबल होता है और स्टोरेज करने पर ये सूखता नहीं है, इसकी जो प्रॉपर्टी रहती है वो उसको बनाए रखता है। तो इसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है, it should maintain the lip colour for longer period of its application. यानी कि जब एक बार lipstick को लगा लिया जाता है, अप्लाई कर लिया जाता है, तो जो lipstick है ये लिप के कलर को लंबे समय तक के लिए बनाए रखती है। It should be free from sweetening, easily applicable and give shiny and smooth appearance. कि जो lipstick होता है उसमें कोई भी स्वीटनिंग एजेंट नहीं होता है, वो उससे दूर होती है और lipstick को आसानी से लगा लिया जाता है होठों पर, लिप्स पर, और ये एक शाइनी और स्मूथ अपीयरेंस देता है हमारे लिप्स को। अब हम आगे देख लेते हैं। आगे आता है हमारा formulation ऑफ lipstick, यानी कि हम lipstick को कैसे कैसे बना सकते हैं, इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा। फॉर्मूला का मतलब होता है कि इसमें हम क्या-क्या केमिकल को ऐड कर रहे हैं, तो वो आता है हमारा formulation में, यानी कि formulation में फॉर्मूला आएगा। तो इसमें फर्स्ट है bases. The bases used are mixture of oils and waxes such as mineral oil, cocoa butter, beeswax, carnauba wax. यानी कि जो बेसिस हम इसमें यूज़ करेंगे वो हमारे मिक्सचर हो सकता है ऑयल्स का या वैक्सीज का, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दिए हुए हैं। मिनरल ऑयल हो सकता है, कोका बटर हो सकता है, बीज वैक्स या कार्नोबा वैक्स, तो हम उसमें ये बेसिस यूज़ करेंगे। सेकंड है colouring material. Colour used for lipstick are water soluble like titanium dioxide. यानी कि जो हम कलर lipstick की प्रिपरेशन में यूज़ करेंगे वो हमारा वाटर सोल्यूबल होएगा, जैसे कि टाइटेनियम डाइऑक्साइड।
थर्ड है perfumes. Floral, fruity and light spicy fragrance are used for this purpose. Perfume में क्या आएगा, हम उसमें फ्लावर की जो सुगंध होती है उसको हम यूज़ करेंगे स्मेल के लिए। Antioxidant, these are use to prevent rancidity which occurs due to oxidation of some ingredient. यानी कि एंटीऑक्सीडेंट हम क्यों यूज़ करेंगे, ताकि वो रेंसिडिटी को प्रिवेंट कर सके, यानी कि जो वाटर का लॉस होता है उसको प्रिवेंट कर सके। रेंसिडिटी इसलिए प्रिवेंट करनी है क्योंकि कई इंग्रेडिएंट की ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो जाती है। अब हम देख लेते हैं इसका फॉर्मूला, यानी कि हम इसमें कौन-कौन सा इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे और उनका कितना कितना पार्ट हम लेंगे। कार्नोबा वैक्स हमने वन ग्राम लेना है, बीज वैक्स पंद्रह ग्राम, सिटाइल अल्कोहल पाँच gram, castor oil sixty five gram, colouring agent and perfume quantity sufficient, यानी कि जितना हम यूज़ करना चाहेंगे कलरिंग एजेंट और परफ्यूम वो क्वांटिटी के बेस पर हम यूज़ करेंगे। अब हम देख लेते हैं प्रोसीजर, यानी कि हम lab में प्रिपेयर कर रहे हैं तो हम कैसे कैसे बना सकते हैं lipstick को। फर्स्ट पॉइंट है इसमें carnauba wax, bees wax were melted in porcelain dish on water bath, यानी कि हम वाटर बाथ में क्या करेंगे, उसके ऊपर हम पोर्सलिन डिश यूज़ करेंगे और उसमें हम डालेंगे कार्नोबा वैक्स को और बीज वैक्स को और उनको हम मेल्ट करेंगे। यानी कि हमने क्या किया, हमने एक पोर्सलिन डिश ली, उस डिश को हमने कहाँ पे रखा, वाटर बाथ के ऊपर। उसमें, उस डिश में हमने क्या क्या लिया, कार्नोबा वैक्स लिया और बीज वैक्स लिया, उसको हम मेल्ट कर रहे हैं। Colouring agent added with castor oil, cetyl alcohol and heated. हमने फिर क्या किया, नेक्स्ट हमने कलरिंग एजेंट लिया और उसमें हमने कैस्टर ऑयल को भी डाल दिया, सिटाइल अल्कोहल को भी डाल दिया और उस प्रिपरेशन को हम हीट कर रहे हैं। Both phases were mixed with at same temperature, यानी कि हमने क्या किया, फर्स्ट जो हमने पोर्सलिन डिश में कार्नोबा वैक्स और बीज वैक्स को मेल्ट किया था उसको, और सेकंड हमने कलरिंग एजेंट में कैस्टर ऑयल और सिटाइल अल्कोहल को हीट किया था, उन दोनों को हमने आपस में मिला लेना है। Perfumes, other ingredient such as strawberry essence, vanilla essence, vitamin E were added at forty degree Celsius. यानी कि अब हमने क्या किया, 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर परफ्यूम्स भी ऐड कर देना है और दूसरे जैसे कि स्ट्रॉबेरी एसेंस यानी स्ट्रॉबेरी की खुशबू वाले वेनिला एसेंस और विटामिन ई को हमने ऐड कर देना है उस प्रिपरेशन के अंदर।
Then mixture was poured into lipstick mould and mould was kept on ice bath. फिर हमने जो हमारे पास प्रिपरेशन आई है उसमें हमने क्या करना है, हमारे पास lipstick आ जाएगी, वो भी मेल्ट होएगी, उसको हमने मोल्ड के ऊपर रख देना है। मोल्ड क्या होता है, lipstick का ढांचा। फिर हमने क्या करना है, जो हमारे पास प्रिपरेशन है उसको हमने मोल्ड के अंदर डाल लेना है। डालने के बाद हम क्या करेंगे, उस प्रिपरेशन को आइस बाथ के ऊपर रख देंगे ताकि वो ठंडी होकर जम जाए। Lipstick were remove from the mould and framed. फिर हमने क्या करना है, जब हमने आइस बाथ के ऊपर रख दिया उसके बाद हमें उसको देखना है कि वो अच्छी तरीके से जम गई है। जमने के बाद हम क्या करेंगे, मोल्ड से उस lipstick को निकाल लेंगे और फ्रेम कर देंगे उसको। फिटेड ऑन lipstick कंटेनर, और lipstick के कंटेनर के ऊपर, जैसे कि आपने देखा होगा जो lipstick का कंटेनर होता है उसके ऊपर हमने रख देना है और हमारे पास lipstick की जो प्रिपरेशन है वो हो जाएगी। अब हम सेकंड देख लेते हैं। तो सेकंड है हमारा shampoo. तो shampoo का हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। Shampoo may be defined as a preparation containing surface active agent which are used to remove dirt, grease from the hair, scalp and other part of the body without affecting the natural glows of hair. यानी कि shampoo क्या होता है, shampoo हमारी एक ऐसी प्रिपरेशन होती है जिसके अंदर सरफेस एक्टिव एजेंट होते हैं। जो सरफेस एक्टिव एजेंट होते हैं उनका काम क्या होता है, वो हमारे बालों से, हमारे स्काल्प से, यानी कि जो हमारी खोपड़ी का ऊपर पार्ट होता है और बाल जहाँ से उगते हैं वो वाला पार्ट, वहाँ से डर्ट को यानी गंदगी को और जो ग्रीस होता है उसको रिमूव करने के लिए हमारे सरफेस एक्टिव एजेंट यूज़ में लाए जाते हैं। और वो कैसे रिमूव करते हैं, वो रिमूव करते हैं बिना हमारी बॉडी के ओरिजिनल ग्लोज को नुकसान पहुंचाए, वो उनको रिमूव करते हैं। It should get easily remove by washing with water and make hair soft and shiny silky. यानी कि जो हमारे shampoo होते हैं उनको ईजिली हमारे बालों से निकाल लिया जाता है, वो भी कैसे, वाटर का यूज़ करके, वाटर के साथ वॉश करके। और जो shampoo होते हैं हमारे बालों को वो शाइनी सॉफ्ट बना देते हैं। इसकी formulation देख लेते हैं कि इसमें हम कौन-कौन से एजेंट को यूज़ करते हैं। फर्स्ट है conditioning agent. These are used in lubricating the hair and improve the texture of hair. यानी कि जो कंडीशनिंग एजेंट है वो हमारे यूज़ करे जाते हैं लुब्रिकेशन के लिए, यानी फ्रिक्शन को कम करने के लिए लुब्रिकेटिंग एजेंट की तरह यूज़ में लाए जाते हैं हमारे कंडीशनिंग एजेंट, और हमारे बालों के टेक्सचर को बनाए रखने के लिए।
It makes the hair soft and shiny. जो हमारे कंडीशनिंग एजेंट होते हैं हमारे बालों को सॉफ्ट और शाइनी बना देते हैं। जैसे कि इसमें कंडीशनिंग एजेंट के एग्जांपल है ग्लिसरीन, प्रोपाइलीन और ग्लाइकोल। ये हमारे कंडीशनिंग एजेंट है जो हमारे shampoo की प्रिपरेशन में यूज़ में लाए जाते हैं। सेकंड आता है इसमें thickening agent. These are use to increase the viscosity of shampoo. यानी कि जो थिकनिंग एजेंट होते हैं ये हमारे shampoo की विस्कोसिटी को बढ़ाने के लिए यूज़ में लाए जाते हैं। विस्कोसिटी का मतलब होता है कि जैसे कोई भी प्रिपरेशन है उसको गाढ़ा करने के लिए हमारे जो एजेंट यूज़ में लाए जाते हैं उन्हें हम कहते हैं थिकनिंग एजेंट। इसके एग्जाम्पल हैं जैसे कि methyl cellulose, sodium alginate, sodium stearate. Third है हमारा solubilising agent. Use to solubilise poorly soluble substance. Example ethyl alcohol, propylene glycol, glycerol. यानी कि जो सोल्यूबलाइजिंग एजेंट हमारे यूज़ में लाए जाते हैं वो क्यों यूज़ में लाए जाते हैं? ताकि जो पुअरली सोल्यूबल सब्सटेंसेस होते हैं वो आसानी से सोल्यूबल हो जाए। फोर्थ है हमारा opacifying agent. Use to make the shampoo opaque. यानी कि जो हमारे ओपेसिफाइंग एजेंट यूज़ में लाए जाते हैं वो इसलिए यूज़ में लाए जाते हैं ताकि shampoo को ओपेक बनाया जाए, अपारदर्शी बना दिया जाए। ओपेसिफाइंग एजेंट के एग्जाम्पल हैं जैसे कि glycol, cetyl alcohol, stearyl alcohol. Fifth है preservative. Preserve the shampoo against bacteria. यानी कि जो प्रिजर्वेटिव यूज़ में लाए जाते हैं वो बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकने के लिए, उसको प्रिजर्व करने के लिए यूज़ में लाए जाते हैं, जैसे कि मिथाइल पैराबेन, प्रोपाइल पैराबेन। अब हम इसका फॉर्मूला देख लेते हैं। तो shampoo की प्रिपरेशन में हम यूज़ करेंगे जो ingredient coconut oil 14 gram, olive oil 3 gram, castor oil 3 gram, potassium hydroxide 5 gram, glycerin 2 M L, ethyl alcohol 4 M L, preservative and perfumes Q S यानी क्वांटिटी सफिशिएंट जितना हमें चाहिए, वाटर 100 एम एल। तो हम ये चीज़ें यूज़ करेंगे। प्रोसीजर देख लेते हैं हम। Coconut oil, olive oil, castor oil, ethyl alcohol was mixed together in a mortar. यानी कि हमने मोटार लेनी है, मोटार के अंदर हमने कोकोनट ऑयल लेना है, ऑलिव ऑयल लेना है, कैस्टर ऑयल लेना है, इथाइल अल्कोहल लेना है और उन सबको अच्छी तरीके से मिला लेना है।
वो भी एक मोटार के अंदर। Then it was transferred into a beaker. फिर अच्छी तरीके से मोटार में मिलाने के बाद इन सबको उसको हमने एक बीकर में ट्रांसफ़र कर लेना है। रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ प्रिजर्वेटिव और perfumes, glycerine, potassium hydroxide was added to it. यानी कि हमें जितनी अमाउंट चाहिए प्रिजर्वेटिव की, हमें जितनी नीड है उतनी हम ऐड कर देंगे परफ्यूम्स की भी, और ग्लाइसरीन उसमें ऐड कर देंगे। Then water was added to make up the required volume. फिर लास्ट में हमने क्या करना है, shampoo की प्रिपरेशन में हमने वाटर को ऐड करना है ताकि हम जितनी वॉल्यूम हमें चाहिए उतनी वॉल्यूम हम बना सकें। Finally it was packed and labelled. Last में हमारे पास जो प्रिपरेशन आई है वो shampoo की होगी, उसको हमने पैक कर देना है और उसकी लेबलिंग कर देनी है। आगे formulation देख लेते हैं हम cosmetic प्रोडक्ट की। नेक्स्ट है हमारी cold cream. Cold cream is an emulsion which when applied on the skin a cooling effect is produced due to slow evaporation of water present in the emulsion. यानी कि जो हमारी cold cream होती है वो हमारी इमल्शन प्रिपरेशन होती है, जो जब हम अपनी स्किन के ऊपर लगाते हैं तो हमारी स्किन के ऊपर एक कूलिंग इफ़ेक्ट आता है। कूलिंग इफ़ेक्ट क्यों आता है? क्योंकि जो हमारा इमल्शन है, जो हमारी प्रिपरेशन है, उसका स्लो इवेपोरेशन होता है, यानी कि धीरे-धीरे वो वाटर से एयर बनती है। फॉर्मूला देख लेते हैं हम cold cream का। इसमें हम यूज़ करेंगे beeswax 16 gram, liquid paraffin 50 M L, borax 0.8 gram, water up to 100 M L, perfume and preservative Q S. Preparation देख लेते हैं अब हम। Melt the beeswax and liquid paraffin on a water bath up to 70 degree Celsius to obtain a moltar mass. यानी कि हमने क्या करना है, 70 डिग्री टेम्परेचर पर वाटर बाथ के ऊपर हमने बीज वैक्स, लिक्विड पैराफिन, इन दोनों को हमने मेल्ट करना है। मेल्ट तब तक करना है जब तक हमारे पास मोल्टार मास ना आ जाए। मोल्टार मास का मतलब है कि जैसे एक अंगूठे और उंगली के बीच में हम उस प्रिपरेशन को थोड़ा सा रखेंगे तो एक तार जैसी बीच में बन जानी चाहिए, तब तक हमने उस प्रिपरेशन को मेल्ट करते रहना है, वो भी 70 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर।
Dissolve the borax in water and heated up to 75 degree Celsius. फिर हमने क्या करना है, बोरेक्स लेना है पानी के अंदर और उसको हमने हीट करना है पचहत्तर डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के ऊपर। Mix both the solution by adding one phase into another phase with continuous stirring till a cream like consistency. यानी कि अब हमने क्या करना है, जो हमारे पास बीज वैक्स और लिक्विड पैराफिन का जो हमने वाटर बाथ के ऊपर मोल्टार मास बनाया है उसको, और सेकंड हमारा जो बोरेक्स और वाटर की जो प्रिपरेशन थी उन दोनों को आपस में मिक्स कर देना है और हमने उनको मिक्स तब तक करना है उसको जब तक कि हमारे पास एक क्रीम लाइक कंसिस्टेंसी ना आ जाए, यानी कि हमारे पास क्रीम की तरह एक प्रिपरेशन ना आ जाए तब तक हम उसे मिक्स करते रहेंगे। Add required quantity of preservative and perfume. फिर हमने जितनी हमें परफ्यूम और प्रिजर्वेटिव चाहिए वो हम प्रिपरेशन में ऐड कर देंगे। Transfer the cream to the suitable contain and label. फिर हमने क्या करना है, जो हमारे पास प्रिपरेशन आएगी उसको हमने एक कंटेनर में डाल देना है, वो भी सुटेबल कंटेनर के अंदर, और उसको हमने लेबल कर देना है। नेक्स्ट कॉस्मेटिक प्रोडक्ट के हम formulation और प्रिपरेशन देख लेते हैं। नेक्स्ट है vanishing cream. तो इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं थोड़ा सा। These are oil in water type emulsion, यानी कि जो vanishing cream है वो हमारी oil in water type emulsion है, which when apply to the skin leave an invisible layer on it, they are called vanishing cream. यानी कि जब हम vanishing cream को अपनी स्किन के ऊपर लगाते हैं तो वो एक इनविजिबल लेयर हमारी स्किन के ऊपर छोड़ देती है, उसी को हम कहते हैं vanishing cream. These creams can be quickly washed off with water due to presence of oil in water emulsifier. यानी कि जो हमारी vanishing cream होती है ईजिली पानी से वॉश आउट हो जाती है क्योंकि इसके अंदर ऑयल इन वाटर इमल्सीफायर हमारा प्रेजेंट होता है। It produce very attractive appearance. जो vanishing cream होती है एक अट्रैक्टिव अपीयरेंस हमारी बॉडी को, हमारी स्किन को प्रोवाइड करती है। The main ingredient is stearic acid which give a white shiny appearance to cream. यानी कि जो हमारी मेन इसमें इंग्रेडिएंट है vanishing cream के अंदर वो स्टेरिक एसिड है जो हमारा वाइट शाइनी अपीयरेंस प्रोवाइड करवाता है। फॉर्मूला देख लेते हैं। स्टेरिक एसिड लेंगे 18 gram, cetyl alcohol 5 gram, glycerine 3 gram, potassium hydroxide 0.5 gram, water up to 100 M L, preservative 1 gram, perfume Q S. इसका प्रोसीजर देख लेते हैं अब हम।
Melt stearic acid and cetyl alcohol at 75 degree Celsius in a beaker. यानी कि हमने बीकर लेना है, बीकर पे हमने स्टेरिक एसिड को डाल लेना है और सिटाइल अल्कोहल को डाल लेना है, इनको आपस में मिक्स कर देना है, मेल्ट करना है, वो भी पचहत्तर डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर। In another beaker potassium hydroxide is dissolve in water at 75 degree Celsius and preservative was added. यानी कि हमने एक और बीकर लेना है, उसके अंदर हमने के ओ एच यानी पोटाशियम हाइड्रोक्साइड को लेना है और उसको हमने वाटर में मिक्स कर लेना है, वो भी सेम 75 डिग्री सेल्सियस के ऊपर, और उसमें हमने प्रिजर्वेटिव को साथ ही में ऐड कर देना है। Mix both the solution with continuous stirring. यानी कि हमारे पास दो दो फेज़ हैं। फर्स्ट जिसमें हमने मेल्ट किया था स्टेरिक एसिड और स्टाइल अल्कोहल को, सेकंड जिसमें हमने वाटर में पोटाशियम हाइड्रोक्साइड को ऐड किया था, उन दोनों को हमने आपस में मिला लेना है, वो भी कंटिन्यूस स्टीयरिंग के साथ। यानी कि जब हम उन दोनों को किसी एक कंटेनर में डालेंगे तो कंटिन्यूस उसकी स्टीयरिंग करते रहना है, उसको अच्छे से मिक्स करते रहना है। Finally it was packed and labelled. और कंटिन्यूस स्टीयरिंग करने के बाद जो हमारे पास प्रिपरेशन आएगी उसको पैक कर देना है, लेबल कर देना है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम कॉस्मेटिक प्रोडक्ट को। नेक्स्ट है हमारा toothpaste. तो इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। These are most popular and widely use preparation for cleansing the teeth. यानी कि जो हमारे toothpaste होते हैं ये हमारे कॉमनली यूज़ में लाए जाते हैं, हर एक इसको यूज़ करता है और इसका जो मेन काम होता है वो दांतों की सफाई करना होता है। The main ingredient in toothpaste are foaming agent, sweetening agent, flavours, binding agent, humectant, preservative and therapeutic agent. यानी कि toothpaste में जो इंग्रेडिएंट होते हैं मेन वो हैं जैसे कि फोमिंग एजेंट जो फोम बनाते हैं, झाग बनाते हैं, स्वीटनिंग एजेंट जो कि स्वीट इफ़ेक्ट प्रोवाइड करवाते हैं हमारे toothpaste को, फ्लेवर्स यानी कोई भी फ्लेवर जैसे कि बहुत सारे हमारे मार्केट में आते हैं, बाइंडिंग एजेंट यानी कि जो toothpaste की जो प्रिपरेशन होती है, जो जेल प्रिपरेशन होती है, पेस्ट प्रिपरेशन होती है, उसमें बाइंडिंग एजेंट डाले जाते हैं ताकि जो उसमें छोटे-छोटे कण आपस में चिपके रहें। हुमेक्टेंट डाले जाते हैं ताकि हमारे प्रिपरेशन को नमी मिलती रहे। प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं, थेरेप्यूटिक एजेंट हमारे डाले जाते हैं। इसका फॉर्मूला देख लेते हैं हम कि इसमें हम कौन-कौन से इंग्रेडिएंट को यूज़ करेंगे और उनकी क्वांटिटी कितनी कितनी रहेगी। डाई कैल्शियम फॉस्फेट हम लेंगे 35 gram, calcium carbonate 14 gram, glycerine 20 M L, gum tragacanth 1.2 gram, saccharin fifty M G, sodium lauryl sulphate यानी S L S ten gram, water up to twenty M L, flavours Q S. Procedure देख लेते हैं कि हम इसको lab में कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। Mix gum tragacanth and glycerine with water, यानी कि हमने गम ट्रागाकैंथ लेना है और ग्लाइसरीन लेना है पानी के साथ और उनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। Add di calcium phosphate and calcium carbonate to the above mixture, यानी कि हमारे पास जो पहला मिक्सचर था गम ट्रागाकैंथ ग्लाइसरीन का, उसके अंदर हमने डाई कैल्शियम फॉस्फेट को डाल देना है, कैल्शियम कार्बोनेट को भी डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। ऐड स्लोली फ्लेवर, फिर हमने उसमें फ्लेवर को भी धीरे धीरे ऐड कर लेना है मिक्स करते हुए। S L S with gentle stirring, फिर हमने एस एल एस डाल देना है, यानी कि सोडियम लोरियल फॉस्फेट डाल देना है, वो भी तुरंत मिक्स कर देना है। ये एस एल एस डालने के बाद then the prepare paste was packed and label, जो बाद में जो हमारे पास प्रिपेयर हो जाएगा पेस्ट उसको हमने पैक कर देना है, लेबल कर देना है। अब हम नेक्स्ट cosmetic preparation को देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा हेयर डाई। होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होएगी। इस वीडियो में मैंने पूरे टॉपिक को कवर करने की कोशिश की है, तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। तो अब हम देख लेते हैं hair dye. Hair dye are use to change the natural colour of the hair, यानी कि जो हेयर डाई यूज़ में लाई जाती है वो क्यों यूज़ करते हैं हम, जो नेचुरल कलर होता है हेयर का उसको चेंज करने के लिए। The grey और white hair which has change with age are converted into black colour with the help of hair dye. Hair dye हमारी यूज़ में लाई जाती है जो एज के साथ साथ जो वाइट कलर हो जाता है हमारे बाल का या ग्रे कलर हो जाता है हमारे बाल का, तो उसके कलर को ब्लैक करने के लिए हेयर डाई यूज़ में लाई जाती है। Hair dye are classified according to duration of action as temporary, semi permanent और परमानेंट डाई, यानी कि जो हमारी हेयर डाई है वो क्लासीफाई करी जाती है अकॉर्डिंग टू उसके एक्शन के, यानी हेयर डाई का जो एक्शन होता है उसके अकॉर्डिंगली उसको क्लासीफाई किया जाता है। जैसे कि टेम्परेरी, यानी कि अगर हेयर डाई टेम्परेरी वर्क कर कर कुछ टाइम के लिए रुकेगी तो उसका जो क्लासिफिकेशन होगा टेम्परेरी होएगा, यानी टेम्परेरी हेयर डाई कहेंगे हम उसे। सेमी परमानेंट यानी कुछ दिनों के लिए रुकेगी, और परमानेंट यानी जो कलर ब्लैक कलर उसने प्रोवाइड करवाया वो परमानेंट रहेगा, तो हम उसे परमानेंट हेयर डाई कहेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें it should possess no systematic toxic effect when apply to the hair और स्किन, यानी कि हेयर डाई जब हम सिर पर बाल पर यूज़ करते हैं तो उसका कोई भी सिस्टमेटिक टॉक्सिक इफेक्ट हमारी बॉडी के ऊपर नहीं शो करता।
It should be stable and should not change its colour when expose to air, sunlight, water and shampoo. यानी कि जो हेयर डाई है वो स्टेबल रहती है जब वो एक्सपोज होती है, यानी कि जब वो एयर के, सनलाइट के, वाटर के या shampoo के कांटेक्ट में आती है तब भी वह वैसी की वैसी ही रहती है जैसे कि अप्लाई होने के बाद। इसका फॉर्मूला देख लेते हैं। इसमें हम दो फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट जैसे कि सिल्वर नाइट्रेट हमने फाइव ग्राम लिया, ammonium nitrate three M L, ammonium hydroxide Q S water up to hundred M L, precipitated sulphur three point two gram, lead acetate one point eight gram, glycerine five point seven gram, rose water up to hundred M L. तो फर्स्ट ये था, सेकंड ये था। हम इसके फॉर्मूला में, हेयर डाई के फॉर्मूला में इसको यूज़ कर सकते हैं, यानी कि इसी से हम, यानी कि ये फॉर्म जो हेयर डाई है ये दो तरीके से बनाई जा सकती है। अब हम नेक्स्ट cosmetic प्रिपरेशन देख लेते हैं जो कि है sunscreen. Sunscreen it is use to prevent sunburn, यानी कि जो हमारी sunscreen यूज़ में लाई जाती है वो क्यों यूज़ करते हैं हम, ताकि हमारी स्किन सनलाइट से प्रिजर्व रहे। फॉर्मूला देख लेते हैं इसका। Calamine 15 gram, zinc oxide 5 gram, camphor 1 gram, alcohol 10 M L, glycerine 5 M L, rose water up to 100 M L. तो ये चीज़ें हम इंग्रेडिएंट ये हम यूज़ करेंगे। इसका प्रोसीजर देख लेते हैं। Mix calamine and zinc oxide to form a smooth paste with glycerine, यानी कि हमने ग्लाइसरीन के साथ कैलामाइन जिंक ऑक्साइड को अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि हम एक स्मूथ पेस्ट बना पाएँ। Add sufficient amount of rose water to make a cream, यानी कि हमने अब जो प्रिपरेशन है हमारे पास उसमें हमने रोज़ वाटर को मिक्स कर लेना है ताकि हम एक क्रीम को बना पाएँ। Dissolve camphor in alcohol and mix the cream and rose water to make the volume. फिर हमने क्या करना है, कैम्फर को अल्कोहल में मिला लेना है और उसको हमने फिर से जो हमारे पास क्रीम आई है उसमें मिक्स कर देना है। कैम्फर और अल्कोहल को मिक्स करने के बाद फिर हमने मिक्स किया क्रीम के अंदर और फिर हमने उस प्रिपरेशन में रोज़ वाटर को ऐड कर लिया ताकि हम जितने वॉल्यूम बनाना चाह रहे हैं उतने वॉल्यूम को हम बना सकें sunscreen की। Then prepared cream was packed in suitable container and labelled. फिर हमने हमारे पास जो प्रिपरेशन आएगी उसको हमने अच्छे कंटेनर में पैक कर लेना है और लेबल कर देना है।
तो दोस्तों ये था हमारा कॉस्मेटिक पार्ट, जिसमें हमने पढ़ा lipstick, shampoo, cold cream, vanishing cream, toothpaste, hair dye और sunscreen. इसकी हमने formulation देखी, इसकी प्रिपरेशन देखी। प्रिपरेशन का मतलब है प्रोसीजर कि हमने कैसे कैसे lab में उसे प्रिपेयर किया, वो सारी चीज़ें आज हमने इस वीडियो में डिस्कस की। थोड़ी सी लंबी हो गई है बट इसके अंदर आपको जो पूरा टॉपिक था कॉस्मेटिक वो कवर हो गया है। सो I hope कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप इसको दोबारा से भी देख सकते हो, आपको ये अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। So thank you for watching.